Yet another range market expected था, बैंक Nifty एक रेंज में रहे, हमने डिस्कस किया था कि एनआर पे आ सकता है, narrow range five, narrow range seven पे, सेवन पे, और 29 जुलाई की कैंडल के बीच में ही कंटिन्यूअसली कैंडल फॉर्म हो रहा है। Nifty 25,000 के ऊपर है, उस पर भी हम डिस्कस करेंगे और देखेंगे कल यानी सेकंड ऑफ अगस्त को हम किस तरह से बैंक Nifty और Nifty में ट्रेड करेंगे। जितना नैरो रेंज पे आएगा उतना हमारे लिए बेटर है, क्योंकि एक ब्लास्ट आने वाला है बहुत जल्दी, तो गेट रेडी फॉर it. तो let's see कैसे हम ट्रेड करेंगे। Let's start with bank Nifty. I assume bank Nifty हम सबका फेवरेट है। तो everyone, welcome back to my YouTube channel the Bengal trader. I hope you guys are doing absolutely fine. Okay, तो बैंक Nifty में कौन सा कौन सा लेवल हो जाएगा? सबसे पहले तो ये एनआर पे आ रहा है, तो कहीं ना कहीं नीचे से एक ट्रेंड लाइन जैसा जा रहा है। इसको हम वन आवर पे जाएंगे तो देखने को आपको मिलेगा। डेली टाइम फ्रेम में उतना कुछ समझ में नहीं आएगा because range के अंदर है। तो वन आवर पे जाके हम चीजों को समझेंगे। वन आवर पे क्या हो रहा है, एक तो ऊपर से एक अच्छा खासा मार्केट के पास ट्रेंड लाइन जैसा चल रहा है, मार्केट कभी भी ये तोड़ने के लिए रेडी हो सकता है। नीचे का लिक्विडिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम वन आवर का चार्ट फ्रेम पे नीचे का देखेंगे, नीचे से भी एक कहीं ना कहीं लिक्विडिटी पूल जा रहा है। इसको हम ट्रेंड लाइन ना बोल के नीचे वाला लिक्विडिटी पूल बहुत इंपॉर्टेंट दिख रहा है मुझे, बहुत ब्यूटीफुल लिक्विडिटी पूल दिख रहा है। तो यहाँ से दो तीन तरह का सिनेरियो बन सकता है, या तो लिक्विडिटी पूल को टैप करके वो ऊपर की तरफ जा सकता है, या फिर अपना ट्रेंड को थोड़ा बहुत एफवीजी तक वो चेंज करके फिर यहां से कंटिन्यू कर सकता है। तो ये दो बहुत इंपॉर्टेंट लेवल हो जाएगा। तो मैं यहां से एक बार बाइंग देखूंगा या यहां से बाइंग देखूंगा, ये बीच में नहीं देखूंगा अगर मुझे मेजर ट्रेंड देखना है तो, ठीक है। ये मुझे वन आवर पे हमें दिख रहा है। वन आवर पे ऊपर से अगर आप इस तरह से कुछ बनाओगे तो वो सारा फेल होने का चांसेस हाई है। तो मैं ऊपर का कुछ नहीं कर रहा हूं, इतना ही वन आवर पे हम रहने देते हैं। अब 15 मिनट टाइम फ्रेम पे जाएंगे, शिफ्ट होंगे और चीजों को देखेंगे। कल सेकंड ऑफ अगस्त को अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, फ्लैट ओपन होकर नीचे आता है, मैं हड़बड़ाऊंगा नहीं। देखिए क्या है ना, अगर मार्केट ट्रेंड चेंज करेगा तो ऑब्वियसली वो इस तरह से नहीं आएगा, इस तरह से आएगा तो वो इस तरह से कवर भी कर जाएगा। अगर इस तरह से आएगा तो इस तरह से कवर करेगा तो हम एक साइड का पकड़ पाएंगे जो कि विथ मेजर ट्रेंड हो जाएगा एफवीजी से बाइंग। लेकिन अगर मार्केट इस तरह से ना आके इस तरह से आ गया तो हमें तो पता ही लग गया कि ट्रेंड कहीं ना कहीं शिफ्ट हो रहा है, तो, तो वहां से हम शॉर्ट साइड का पोजीशन बना सकते हैं, ठीक है। तो अगर कल को मार्केट फ्लैट ओपन होता है, नीचे आता है, नीचे आने के बाद ये लिक्विडिटी पूल के आसपास से मुझे कोई बाइंग ट्रेड मिलता है तो मैं बाई कर सकता हूं। इनकेस लिक्विडिटी पूल नहीं मिला और कहीं ना कहीं ये एरिया मिल जाएगा, ये एरिया मिल गया जो कि हो जाएगा लगभग लगभग मैं अगर आपको बता दूं तो अराउंड वो 51,370 के आसपास, I am so sorry, 51,370 के आसपास मुझे अगर मार्केट मिल जाता है, fifty, thirty forty points give और टेक, तो मैं वहां से एक बार बाइंग कर सकता हूँ। क्या क्या सेटअप पे मैं बाइंग करना पसंद करूंगा? एक तो होगा 15 मिनट सेटअप, एक हो जाएगा लिक्विडिटी का, एक हो जाएगा हमारा आ, कोई भी कैरेक्टर पे चेंज का, एक हो जाएगा स्नाइपर का। कुछ भी अगर मुझे यहां से मिल जाता है बाइंग सिनेरियो मैं एक बार बाई कर सकता हूँ। थोड़ा नीचे का स्टॉप लॉस, फिर से ऊपर का इस तरह का जो एक फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम में हमें कहीं ना कहीं लिक्विडिटी दिख जाएगा, वो लिक्विडिटी तक मैं टारगेट ले सकता हूँ। मतलब नीचे से बाई करके फिर ऊपर तक कवर कर सकता हूँ, ठीक है। क्योंकि अभी मार्केट पे जो रेंज बन रहा है ना विदाउट एक्सपायरीज साठ पॉइंट, सत्तर पॉइंट, अस्सी पॉइंट ऐसे ही लेके चलना पड़ेगा। आप देखिए तुरंत मार्केट एक बार दो सौ पॉइंट का मूवमेंट देगा, दो सौ पॉइंट का मूवमेंट देके तुरंत वहां पे कवर कर देगा। तो इतना रैंडमनेस भरा पड़ा हुआ है, दो तरह का मूवमेंट पकड़ना मुश्किल है, ट्रेंडिंगनेस मार्केट जा नहीं रहा है, तो कॉन्ट्रा बैंड ट्रेड करना ही बेटर रहेगा, ठीक है। तो मैं कैसे ट्रेड करूंगा? अगर फ्लैट ओपन होकर मार्केट नीचे आता है मैं वेट करूंगा, ये सारे एरिया के आसपास से सेटअप मिलेगा, थोड़ा नीचे का स्टॉप लॉस और फिर अपसाइड का लिक्विडिटी तक का टारगेट। ये फ्लैट ओपन होकर नीचे का हो जाएगा। फ्लैट ओपन होकर ऊपर जाएगा मैं बाइंग नहीं करूंगा because नीचे में लिक्विडिटी पूल है, ऑफकोर्स मार्केट नीचे में आएगा, तो मैं यहां से कन्विक्शनल बुल ट्रैप पे एक बार देख सकता हूं, अदरवाइज कोई भी मुझे PRICE ACTION नीचे की तरफ फिर से मिल जाएगा, मैं एक बार शॉर्ट कर सकता हूं, ठीक है, ओके।
इनकेस अगर ऊपर गया फिर रुक गया फिर तोड़ रहा है तो मैं कुछ क्वांटिटी बाइंग में छोड़ सकता हूं फिर से ये सारे एरिया तक के लिए। ओके, अब अगर गैप अप और गैप डाउन ओपन हो जाता है, अच्छा उससे पहले एक और मेजर चीज हो जाएगा कि फ्लैट ओपन हुआ, नीचे आया, यहां से रिएक्शन आया, लेकिन रिएक्शन ज्यादा बड़ा नहीं हो पाया और फिर तोड़ रहा है, तो जहां पे मैं बाइंग करूंगा कॉस्ट टू कॉस्ट पे निकाल के मैं वहां पे शॉर्ट कर सकता हूं, ठीक है। Because अब ट्रेंड थोड़ा सा थोड़ा सा न्यूट्रल है तो वहां पे प्योर बायस पे हम जा नहीं सकते। क्या कर सकते हैं हम हम बार बार ट्राई कर सकते हैं। बाइंग करा, अगर रिएक्शन अच्छा आ गया तो कंटिन्यू करेंगे, अगर बाइंग करने के बाद रिएक्शन दिया लेकिन ज्यादा देर अच्छा नहीं दे पाया, सपोज आप यहाँ पे बाइंग कर रहे हो, बाइंग हुआ रिएक्शन नहीं दे पा रहा है और फिर तोड़ रहा है, तो यहाँ पे प्राइस चेंज हो रहा है ना, एक्शन चेंज हो रहा है, तो वहां पे खुद का प्लान भी शिफ्ट करना बहुत ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा। तो अगर यहाँ से बाइंग आया फिर तोड़ रहा है, फिर डे लो को तोड़ रहा है, तो मैं यहाँ पे शॉर्ट कर दूंगा एफवीजी तक का टारगेट के लिए। ओके, ये हो जाएगा फ्लैट में। इनकेस गैप अप और गैप डाउन ओपन हो जाता है, अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है ये सारे एरियाज पे पॉसिबिलिटीज थोड़ा हाई है कि ये कवर ना करके एफवीजी तक आए। बस उसके लिए दो चीज देखना पड़ेगा, अगर गैप डाउन ओपन हो गया कोई स्ट्रॉन्ग बेयरिश कैंडल बनता है, कोई स्ट्रॉन्ग बेयरिश कैंडल बनता है, इस तरह का स्ट्रॉन्ग बेयरिश कैंडल बनता है, इस तरह का स्ट्रॉन्ग बेयरिश कैंडल बनता है, इस तरह का स्ट्रॉन्ग बेयरिश कैंडल बनता है, और साथ ही साथ मुझे वॉल्यूम एक्युमुलेशन भी दिख जाता है, तो उस कैंडल के नीचे जैसे निकलना चालू करेगा दो चार मिनट सस्टेन कर देगा तो मैं शॉर्ट कर सकता हूँ, मार्केट ट्रेंडिंगनेस पे आके एफवीजी तक आ सकता है, ये एक चांसेस है। अच्छा, ये हो जाएगा गैप डाउन पे, बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन हो जाएगा, ट्रेड पहले ही वॉइड है, एफवीजी से ही बाइंग करने के बारे में देखूंगा, अदरवाइज छोटा मोटा स्नाइपर्स देख सकता हूँ। ओके, अब इनकेस अगर गैप अप ओपन होता है, कहां पे गैप अप ओपन होता है, देखिए ट्रेंड लाइन के ऊपर गैप अप ओपन होने से ही नहीं होगा, ये सारे जो ये सारे जो सेलिंग एक्यूमुलेशन जोन है इनके ऊपर प्राइस एक्शन चाहिए होगा। तो अगर मान के चलते हैं 51,780, 790, 800 के ऊपर मार्केट गैप अप ओपन होता है, सस्टेन करता है आधा घंटा एक घंटा, फिर प्राइस एक्शन अपसाइड शिफ्ट होता है। जैसे प्राइस आप देखिए एक्शन कभी भी अपसाइड शिफ्ट नहीं हो पा रहा है, अगर गैप अप ओपन होकर अपसाइड शिफ्ट हो जाएगा एक्सक्यूज मी, तो मैं बाइंग कर सकता हूं फिर से अपसाइड का ये ट्रेंड लाइन लिक्विडिटी तक के लिए, ठीक है। ये हो जाएगा बैंक Nifty का सारा पॉसिबल सिचुएशंस जितना मुझे समझ में आ रहा है। अगर आप डेली चार्ट को भी ठीक से देखोगे, मार्केट क्या कर सकता है, यहाँ पे जितना भी लिक्विडिटी पड़ा हुआ है थोड़ा सा लेके वो फिर निकल सकता है अपसाइड की तरफ जर्नी करने के लिए, ठीक है। ये हो जाएगा अगर मार्केट पे मुझे कल को कैसे ट्रेड करना है। ये मेरा बायस थोड़ा सा लाइटली बुलिश रहेगा, लाइटली बुलिश टू न्यूट्रल रहेगा। इनकेस अगर कैरेक्टर पे चेंजेस आ जाता है, कुछ और आ जाता है, तो मैं वहां पे अपना पूरा व्यू चेंज कर दूंगा, ठीक है। ये हो जाएगा बैंक Nifty का सारा possible situations. Now let's go and check Nifty. Nifty में कैसे ट्रेड करेंगे, सेम टू सेम Nifty ने आज क्लोजिंग दिया है। अगर आप Nifty का क्लोजिंग देखोगे 25,010, तो first time in history of Nifty, Nifty has closed above 25,000। That is a great number, that is beautiful number. अब जब जब ये पीएसवाई नंबर्स के सामने Nifty रहेगा, जब जब कोई भी इंडेक्स रहता है, तब तब हलचल होता है। या तो कल को मेजर प्रॉफिट बुकिंग आ जाएगा, मतलब भयंकर प्रॉफिट बुकिंग, ये क्या हो गया ये, या फिर मार्केट फिर से अपना शिफ्ट करना लगेगा, अपना ऑल टाइम हाई के ऊपर हाई तोड़ता रहेगा। तो यहां पे दो तीन चीजें हमें क्या देखना पड़ेगा। देखिए सबसे पहला, अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है तो चांसेस है मार्केट फिर से हाइस की तरफ शिफ्ट हो जाए गैप अप ओपनिंग पे। अगर फ्लैट या गैप डाउन ओपन होता है बहुत ज्यादा मुश्किलाहट का हमें सामना करने को देखने को मिलेगा। आप अगर डेली टाइम फ्रेम देखोगे kind of spinning top candle है, स्पिनिंग टॉप के नीचे मतलब twenty nine, twenty four thousand nine fifty के नीचे मार्केट बेयरिश हो सकता है और फिर से 25,080 के ऊपर मार्केट पे बुलिशनेस आ सकता है। तो वो चीज तभी पॉसिबल अच्छा होगा अगर गैप अप या गैप डाउन ओपन होता है। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है मैं वेट करूंगा, ये जो आपको एक ट्रेंड लाइन जैसा दिख रहा है ये लिक्विडिटी नहीं है, ये ट्रेंड लाइन टाइप का है, क्योंकि यहाँ पे स्ट्रक्चर ब्रेक हुआ है तो, तो कहीं ना कहीं ये लोस को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ये ट्रेंड लाइन जैसा दिख रहा है। अगर फ्लैट ओपन होता है नीचे आता है, यहाँ से थोड़ा बाउंस मिलकर तोड़ता है, मैं यहाँ से शॉर्ट कर सकता हूँ मार्केट को, थोड़ा ऊपर का स्टॉप लॉस, और ये सारे एरियाज जो कि हो जाएगा 24,800 तक मैं टारगेट रख सकता हूँ Nifty में। एक्सक्यूज मी, ये हो जाएगा इनकेस फ्लैट ओपन होकर नीचे आएगा, फ्लैट ओपन होकर ऊपर आएगा मैं कुछ नहीं करूंगा जब तक PRICE ACTION नहीं आएगा, मैं बाइंग करूंगा। वैसे भी मैं टॉप पे बाइंग नहीं करता हूं। हाँ, कुछ अच्छा खासा कैरेक्टर पे चेंज मिल गया तो मैं शॉर्ट कर सकता हूँ। ओके, ये हो जाएगा फ्लैट पे। इनकेस गैप अप और गैप डाउन, अगर गैप अप ओपन होता है ये सारे एरियाज के आसपास 25,050, 60 और पहला 15 मिनट का कैंडल कोई स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल बनता है। देखिए इस तरह का आज का कैंडल स्ट्रॉन्ग बुलिश नहीं है, स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल मतलब ये हो गया, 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 ये इस तरह का स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल अगर बनता है मार्केट पे तो उसके ऊपर अगर मार्केट 2-4 मिनट सस्टेन कर दिया, एक कैंडल बना उसके ऊपर 2-4 मिनट सस्टेन किया और फिर निकल रहा है, तो मैं वहां पे तुरंत बाई कर सकता हूं, मिडिल का एसएल देके एक ट्रेंडिंग मार्केट का एक्सपेक्टेशन में रख सकता हूं, लेकिन क्वांटिटी कम करूंगा because top में बाइंग is not my आंते। ओके, ये हो जाएगा इनकेस अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है। अब अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है, कहां पे गैप डाउन ओपन होता है, या तो ट्रेंड लाइन के नीचे या इसके आसपास। अगर आजू बाजू में ओपन होता है तो एक रिएक्शन आ सकता है, थोड़ा रिएक्शन करके पीडीसी के आसपास से हम शॉर्ट कर सकते हैं, अदरवाइज तोड़ दिया, डेलो को तोड़ दिया तो मैं शॉर्ट कर दूंगा। ये हो जाएगा छोटा मोटा गैप डाउन पे। और अगर इस ट्रेंड लाइन के नीचे गैप डाउन ओपन हो जाता है तो जस्ट लिक्विडिटी को फाइंड करूंगा, डे हाई का लिक्विडिटी लेके जैसे तोड़ना लगेगा मैं वहां पे शॉर्ट कर सकता हूं। और अगर लिक्विडिटी भी नहीं लेता है, मान के चलते ये लिक्विडिटी हो गया और गैप डाउन ओपन हो गया, उसके नीचे स्ट्रॉन्ग बुलिश बियरिश कैंडल आके निकलना चालू कर रहा है तो मैं वहां पे शॉर्ट कर सकता हूं। कहीं ना कहीं मार्केट को फिर से ये सारे एरियाज तक देखने का कोशिश करूंगा। चांसेस कम है बट हो भी सकता है। चांसेस कम इसलिए है क्योंकि आप अगर मूविंग एवरेज को देखोगे, मूविंग एवरेज के आसपास ही मार्केट खड़ा हुआ है। आप बैंक Nifty का बोलो, आप bank Nifty का बोलो, दोनों ही कहीं ना कहीं उसी एरिया के आसपास खड़ा हुआ है। वन आवर का मूविंग एवरेज बिल्कुल अपने लिक्विडिटी पूल के आसपास है, तो कहीं ना कहीं कल को मार्केट एक बाउंस दे सकता है। लेकिन बात वही रहेगा कि कहां पे ओपनिंग हो रहा है वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर ओपनिंग गैप डाउन या फ्लैट ओपन हो जाएगा तो हमारे लिए दिक्कत है, गैप अप ओपनिंग पे मार्केट फिर से सस्टेनेबिलिटी कर सकता है। और इनकेस अगर bank Nifty भी फ्लैट ओपन होता है, ओपन होकर नीचे से अगर लिक्विडिटी लेता है और कहीं ना कहीं Nifty भी थोड़ा लिक्विडिटी लेके एक PRICE ACTION आ गया, दोनों इंडेक्स सिंक्रोनाइज्ड हो गया, तो हमें बाउंस देखने को मिल सकता है। बट वही बात है, मैं बुलिश इसलिए हूं because selling में ना इतना टाइम नहीं लगाता। अगर मैं Nifty को देखूं प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है, लेकिन यही तो बात है ना, 25,000 से प्रॉफिट बुकिंग तो हर कोई एक्सपेक्ट कर रहा है। We were expecting profit booking from 25,000, it was a day जहां पे इसके पास एक चांसेस था, नहीं हो पाया, इसका नेक्स्ट डे चांसेस था, नहीं हो पाया, नेक्स्ट डे चांसेस था, नहीं हो पाया। 25,000 पे जाके लगभग अगर आप एक रेंज को देखोगे, ये रेंज पे 1 2 3 4, 4 दिन सस्टेन कर दिया, प्रॉफिट बुकिंग जल्दी आता है, टाइम नहीं लेता है। Profit booking will come soon. आप ऐसा सोचो ना, आपको अगर प्रॉफिट बुक करना है तो आप सोचोगे मेरा हो गया टारगेट, मुझे निकलना है, ऐसा नहीं कि और थोड़ा और देखते, थोड़ा और देखते, फिर तो वो ट्रेलिंग हो गया। अब तो मार्केट ट्रेलिंग पे चलेगा, अब तो मार्केट ट्रेलिंग पे चलेगा और ट्रेलिंग हमें यही दिखा रहा है जब तक मार्केट लास्ट डे का लो के नीचे प्रॉपरली नहीं निकलेगा तब तक मेजर प्रॉफिट बुकिंग नहीं आएगा। तो इस हिसाब से हम प्लान करके चलेंगे। मेरा फिर भी बुलिश टू न्यूट्रल है व्यू, बस थोड़ा सा स्ट्रक्चर पे चेंज आ जाएगा, मैं अपना व्यूज को तुरंत बदल के बेयरिश साइड में जा सकता हूँ। चलिए, इसके बाहर का लेवल का कुछ भी आएगा मैं ट्रेड नहीं करूंगा, आप सबको पता है। I believe in quality trades, you don't need to trade every day to become a profitable trader. आज मेरा उतना अच्छा खासा ट्रेड हुआ नहीं, कल को बहुत अच्छा हुआ था, हो सकता है आने वाले कल को ना हो, हो सकता है परसों ना हो, तरसों बहुत अच्छा हो जाए। तो वही है, ट्रेड आपको अच्छा मिले तो ही ट्रेड कीजिए, otherwise ignore the noises and focus on quality trades. Video अच्छा लगा है do like share and subscribe. नीचे INSTAGRAM और TELEGRAM का लिंक दिया हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स हम वहां पे डालते रहते हैं, वो check that out. Mentorship program का भी लिंक दिया हुआ है, use coupon code only for you, O N L Y for you, ये कूपन कोड यूज कीजिए, थोड़ा डिस्काउंट मिल जाएगा और एडवांस चीजें हम बहुत ही पॉकेट फ्रेंडली प्राइस पे और बहुत ही डीप में जाके समझते हैं। आज के लिए इतना ही, टेक केयर, बाय बाय, तब तक के लिए ट्रेड स्मार्ट।